हेलो एवरीवन, तो जैसे कि आप लोग देख ही चुके होंगे थंबनेल में, तो आज हम बात करने वाले हैं how to remember formulas of maths. तो फॉर्मूला चाहे मैथ्स का हो या किसी भी सब्जेक्ट का हो, उसको ध्यान रखने के लिए जरूरी है कि हम उस फॉर्मूले को रटे ना, हम उसको समझने की कोशिश करें। एक बार अगर हम ये समझ जाएं कि वो फॉर्मूला जैसा बना है वो क्यों बना है या वो उसी फॉर्म में क्यों है, तो हमें फॉर्मूला याद रखने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, वो अपने आप ही हमें ध्यान रहेगा। ठीक, तो मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि कैसे फॉर्मूले को बिना याद किए ध्यान रख सकते हैं हम। ठीक, तो मैं आज Mensuration में क्यूबॉइड का लेटरल सरफेस एरिया और टोटल सरफेस एरिया को कैसे ध्यान रखना है उसके बारे में बताऊंगा आपको। तो जो तरीका मैं बताऊंगा आपको उसको आप बाकी जगह भी अप्लाई कर सकते हो ताकि आप फॉर्मूलेज को आसानी से याद रखो। तो ये हमारे पास एक क्यूबॉइडल बॉक्स है, ठीक है। अब इसके थ्रू मैं आपको समझाऊंगा कैसे हम CSA और TSA calculate करेंगे। ठीक, तो जैसे कि आपको दिख ही रहा है कि ये क्यूबॉइडल बॉक्स है और आपको पता है कि क्यूबॉइडल बॉक्स में 6 सरफेस होती हैं। ठीक है, जैसे कि आपको दिख भी रहा है, मैंने इसमें नंबर भी लिखे हैं। तो ये इसकी पहली सरफेस हो गई, इधर मैंने 1 लिखा है, ये सेकंड सरफेस हो गई, ठीक, ये इसकी थर्ड सरफेस हो गई, ये इसकी फोर्थ सरफेस हो गई और ये इसकी फिफ्थ सरफेस हो गई और नीचे ये लास्ट इसकी सिक्स्थ सरफेस हो गई। ठीक है, अब साथ में मैंने इसमें इसके डायमेंशंस भी दिखाए हैं। तो इसमें दिख रहा होगा आपको, ये इसकी लेंथ दिखाई है, ये इसकी हाइट है और ये इसका बेस है। ठीक है, इसी टाइप से और साइड में भी देखें तो ये हाइट हो गई, ये लेंथ हो गई, ये हाइट हो गई, ऊपर देखें तो ये लेंथ हो गई, ये ब्रेथ हो गई। ठीक है, और इसी टाइप से अगर नीचे भी देखें तो ये लेंथ हो गई और ये ब्रेथ हो गई। ठीक है, तो इसकी लेंथ, ब्रेथ और हाइट को हमने हर जगह मेंशन भी किया हुआ है। ठीक, अब अगर हमें क्यूबॉइड का लेटरल सरफेस एरिया निकालना है तो पहले बात करते हैं लेटरल सरफेस एरिया होता क्या है। तो किसी भी 3D figure का अगर हमें लेटरल सरफेस एरिया निकालना होता है तो हम उसके टॉप और बॉटम सरफेस को छोड़ के बाकी जितनी उसकी सरफेसेस हैं उनका एरिया कैलकुलेट कर लेते हैं और उसी एरिया को हम लेटरल सरफेस एरिया बोलते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए अगर हमें इस क्यूबॉइड का लेटरल सरफेस एरिया निकालना है तो हम इसके ये जो टॉप है और इसका जो ये बॉटम है इसको एक्सक्लूड कर लेंगे और बाकी जो इसकी सरफेसेस बची हैं उनका एरिया निकाल लेंगे और वो जो टोटल एरिया आ जाएगा वो ही इसका लेटरल सरफेस एरिया होगा। तो यानी हम सरफेस 1, सरफेस 2, सरफेस 3 और सरफेस 4 का एरिया ऐड कर लेंगे और वो जो टोटल एरिया आएगा वही इसका लेटरल सरफेस एरिया होगा। ठीक, तो lateral surface area of cuboid जो है, जो कि हमारे पास एक क्यूबॉइड है, उसका जो लेटरल सरफेस एरिया है वो इक्वल टू हो जाएगा area of surface 1 plus area of surface 2 plus area of surface 3 plus area of surface 4। ठीक है, तो ये जो 1 है ये सरफेस 1 मेंशन किया है मैंने वहां पे, वो जो S2 लिखा है वो ये 2 वाली सरफेस है, ये S3 जो लिखा है वो ये 3 वाली सरफेस को मेंशन कर रहा है और ये जो 4 है ये S4 को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो अगर हम देखें तो ये सारी की सारी जितने भी हमारे पास सरफेसेस हैं वो सारी की सारी रेक्टेंगुलर है, ठीक है, चाहे वो सरफेस 1 हो, 2 हो, 3 हो, 4 हो, 5 हो या 6 हो। तो अभी हमें निकालना है एरिया 1, 2, 3 और 4 का, और ये सारे के सारे रेक्टेंगुलर हैं शेप में, ठीक। और हमें पता है कि रेक्टेंगल का जो एरिया होता है वो लेंथ इंटू ब्रेथ होता है, ठीक है, जो उसकी लेंथ है और जो उसकी ब्रेथ है। तो अगर अब हम देखें तो सरफेस 1 के लिए ये जो बी है वो लेंथ का काम करेगा और ये जो एच है ये ब्रेथ का काम करेगा, ठीक है। इसी टाइप से अगर मैं सरफेस 2 को देखूं तो इसके लिए लेंथ का काम करेगा एल, ब्रेथ का काम करेगा एच, ठीक है। इसी टाइप से यहाँ पे जो सरफेस 3 है उसके लिए लेंथ का काम करेगा बी और ब्रेथ का काम करेगा एच। इसी टाइप से फोर्थ वाले सरफेस के लिए देखूं तो लेंथ का काम करेगा एल और ब्रेथ का काम करेगा एच। तो अब इस टाइप से मैं सरफेस 1 का एरिया लिख सकता हूं बी इंटू एच। इसी टाइप से सरफेस 2 का एरिया लिख सकता हूं मैं एल इंटू एच। इसी टाइप से सरफेस 3 का एरिया लिख सकता हूं मैं बी इंटू एच और सरफेस 4 का एरिया लिख सकता हूं मैं एल इंटू एच, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे देखूं तो ये बी इंटू एच और ये बी इंटू एच दो बार रिपीट हो रहा है, और इसी टाइप से ये एल इंटू एच और ये एल इंटू एच ये भी दो बार रिपीट हो रहा है। तो मैं इसको ट्वाइस करके लिख सकता हूं। तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं 2b into H plus इसको लिख सकता हूं 2 इंटू एल एच। और अगर अब मैं फर्दर देखूं तो इन दोनों में 2 कॉमन है और h भी कॉमन है, तो मैं यहां से 2h common ले लेता हूं, तो यहां से ब्रैकेट में बचेगा b plus L। तो जो फाइनली लेटरल सरफेस एरिया आएगा क्यूबॉइड का हमारे पास वो आ जाएगा 2h bracket में b plus L, ठीक है। इसी टाइप से अगर हमें टोटल सरफेस एरिया निकालना है क्यूबॉइड का, तो अब हम क्या करेंगे, इसमें टॉप का जो सरफेस है और जो बॉटम का सरफेस है इन दोनों का एरिया भी इंक्लूड कर लेंगे, ठीक। तो हम total surface area of cuboid लिख सकते हैं, area of surface 1, area of surface 2, area of surface 3, area of surface 4 plus area of surface 5 and plus area of surface 6, ठीक है। तो क्योंकि टोटल सरफेस एरिया निकालना है तो हम सारे सरफेसेस का एरिया इसमें ऐड कर लेंगे। तो अब क्या करेंगे हम, या तो हम सारे सरफेसेस को लिख लें यहाँ पे, या फिर हम ऐसे कर सकते हैं कि lateral surface area of cuboid लिख सकते हैं plus area of top plus area of bottom, यानी एरिया ऑफ सरफेस 5 और एरिया ऑफ सरफेस 6 जोड़ दें हम लेटरल सरफेस एरिया में क्यूबॉइड के, तो हमारा टोटल सरफेस एरिया तब भी आ जाएगा, ठीक। तो हम ऐसे ही करके देख लेते हैं। तो अब अगर हम टॉप के डायमेंशंस देखें तो टॉप में ये दिख रहा है हमें, इसका जो लेंथ का काम कर रहा है वो L है, ब्रेथ का जो काम कर रहा है वो B है। ऐसे ही अगर इसका बॉटम में देख लें तो इसका लेंथ का काम कर रहा है L, breadth का काम कर रहा है B, ठीक। तो बाकी तो हमें बाकी सरफेसेस का एरिया तो हमने लिख ही लिया था, इन दो सरफेसेस का भी हम उसमें एरिया ऐड कर लेंगे तो टोटल सरफेस एरिया आ जाएगा। तो अगर अब हम इन सारी सरफेसेस का एरिया निकाल के ऐड कर लें तो पहली वाली सरफेस का एरिया हो जाएगा B into H, दूसरी वाली सरफेस का हो गया L into H, तीसरी वाली सरफेस का हो गया B into H, चौथी वाली सरफेस का हो गया L into H, पांचवी वाली सरफेस का हो गया L into B, प्लस छठी वाले सरफेस का हो गया L into B, ठीक है। तो अगर अब हम यहाँ पे देखें तो ये सारी टर्म्स दो दो बार रिपीट हो रही है, ये BH BH दो बार रिपीट हो रहा है, LH LH दो बार रिपीट हो रहा है, और इसी टाइप से LB LB दो बार रिपीट हो रहा है। तो हम इसको सबको ट्वाइस करके लिख लेंगे, तो ये हो जाएगा 2BH plus 2LH plus 2LB, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें से 2 कॉमन ले लेंगे, तो 2 कॉमन आ जाएगा, तो ये आएगा BH plus HL plus LB, ठीक। तो ये हो गया total surface area of cuboid, ठीक है। तो जो टोटल सरफेस एरिया है क्यूबॉइड का वो हो जाएगा 2 ब्रैकेट में BH plus HL plus LB। तो अगर आपको इस टाइप से फॉर्मूला ध्यान है तो आपको फॉर्मूला रटने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। मान लो आपने फॉर्मूला रटा और आप एग्जाम में जाके उसको भूल गए, तो आपको अगर वो डिराइव करना आता है, आपने समझा था उसको कि वो फॉर्मूला बना कैसे था, तो आप उसको वहां पे भी डिराइव कर सकते हो, ठीक है। तो I hope जो मैंने आपको तरीका बताया वो आपको समझ में आया होगा और आप इसको आगे भी बाकी फॉर्मूलोज में अप्लाई करोगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Keep supporting and thank you so much.